सुबेसा कानन कुंडल कुंचित केसा, हाथ वज्र और ध्वजा विराजै, कांधे मूंज जनेऊ साजै। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन, विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करिबे को आतुर।
अभिनंदन है आपका।
प्रभु चरित्र सुनिबे को रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा, विकट रूप धरि लंक जरावा, भीम रूप धरि।
शास्त्री जी आपका अभिनंदन है। पहले तो स्वागत है आपका News18 के इस मंच में,
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद और आर पार के इस <clears throat> कार्यक्रम को भी बागेश्वर पीठ की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत आभार आपका। लेकिन आपकी जबरदस्त फैन, फैन फॉलोइंग है। मैं युवाओं के हिसाब से अगर पूछूं तो जबरदस्त फैन फॉलोइंग है, आपका बड़ा क्रेज है। इतना क्रेज तो बॉलीवुड एक्टर्स का भी नहीं होता। लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि आपकी इस फैन फॉलोइंग का बड़ा राज क्या है? आप जादूगर हैं, चमत्कार दिखाने वाले हैं, आखिर dhirendra shastri है कौन?
पहली बात तो हमारी कोई फैन फॉलोइंग नहीं है, हमारा तो पूरा परिवार है। फैन फॉलोइंग तो फैन फॉलोइंग तो उनकी होती है जो सेलिब्रिटी होते हैं। I am not celebrity, I am not actor, I am not film actor. हम तो केवल एक साधारण मानव सनातन का झंडा लेकर चलने वाले एक साधक हैं। हमारी कोई, कोई फैन फॉलोइंग नहीं, हमारा परिवार है, हमें गर्व है कि इतना बड़ा परिवार है।
लेकिन अगर आपका मैं परिचय पूछूं कि dhirendra shastri कौन है, चमत्कारी हैं, अवतारी हैं, कौन है?
Dhirendra shastri एक साधारण इंसान है, जैसे आप हैं वैसे हम हैं, बस हनुमान जी के एक साधारण से सेवक हैं। उसका परिणाम है ये कि जो धर्म विरोधी हैं उनके मुंह पर तमाचा लग रहा है।
तो आपके पास ऐसा क्या गुण है? मैं इस सवाल को ऐसे पूछता हूं कि आपके पास ऐसा क्या गुण है कि हनुमान जी ने आपको चुना?
सच्चाई बोलने का गुण है और निडरता के साथ सच्चाई को दावे के साथ रख करके और सबको सत्य से जोड़ने का गुण है। और ये अगर किसी भी इंसान के पास ये गुण आ जाए तो ईश्वरीय दिव्य कृपा को वो स्वतः ही पा जाता
आपका एक दावा है कि आप पर हनुमान जी की कृपा है जिसकी वजह से आप लोगों की समस्या का समाधान कर देते हैं, लेकिन आलोचक भी हैं आपके और बड़ी संख्या में है वो आलोचक। वो कहते हैं कि आप एक माइंड रीडर हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं।
है। <laughs> पहली बात तो ये दावा हमने कभी नहीं किया कि हम पर ही हनुमान जी की कृपा है, सब पर है सो हम पर है। और दूसरी बात, रही बात माइंड रीडर वाली, कांच में और मणि में बहुत अंतर होता है।
जी,
चमकदार दोनों होते हैं, पर जो मणि काम करती है वो कांच काम नहीं करता।
ये देश सेकुलर है, लेकिन आप hindu rashtra की जिद पे अड़े हैं और अपनी बात पे निडर होके क्यों खड़े हैं?
अगर हिंदुस्तान में रहने वाला hindu rashtra की जिद पर नहीं अड़ा तो वो हिंदुस्तानी है ही नहीं।
वो लगता है वेस्ट इंडीज का आदमी है। अगर हिंदुस्तान में रहकर हिंदुस्तानी व्यक्ति हिंद महासागर के सन्निकट रहने वाला ही hindu rashtra नहीं कहेगा तो क्या पाकिस्तान वाले कहेंगे? और रही हमारी बात, जिनको जो लगता हो लगने दो, हम अपनी बात से ना कभी झुकेंगे, ना कभी मुड़ेंगे, ना कभी रुकेंगे। भारत hindu rashtra था, है और फिर घोषित होकर रहेगा।
लेकिन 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 संविधान में सभी धर्मों को समान अधिकार मिला है, सेकुलर है हमारा देश, तो सिर्फ हिंदुओं के आधार पर देश कैसे हो सकता है?
पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है, संविधान में 125 बार पत्रकार महोदय संशोधन लगभग हो चुका है, 126 बार hindu rashtra के लिए भी होना चाहिए।
ये असदुद्दीन ओवैसी आपको बहुत प्रेम करते हैं, बहुत प्यार करते हैं, सेम और वो इतना प्रेम करते हैं और उन्होंने क्या कहा है मैं सुनाना चाहता हूं आपको।
सेम टू you कह दीजिएगा।
असदुद्दीन ओवैसी सांसद हैं ए I am I am के और आपको बहुत प्रेम करते हैं, वो क्या कहते हैं सुनिए जरा।
कैसे आप कह सकते हैं कि इस देश को ऐसा बना देंगे? कैसे बनाएंगे आप? तो आप अंबेडकर के संविधान को जला देंगे क्या?
तो
इन्होंने कहा कैसे आप कह सकते हैं, जैसे इनके लोग गजवाए हिंद कह सकते, वैसे हम भगवाई हिंद कह सकते।
लेकिन जब आप hindu rashtra की बात करते हैं तो इसको muslim विरोधी करार दे दिया जाता है।
एक साइकोलॉजी है,
साइकोलॉजी है, कैसे?
एक साइकोलॉजी ऐसे है कि किसी भी सनातनी व्यक्ति को गिराने का बढ़िया उपाय यही है कि किसी पंथ और मजहब को सामने खड़ा कर दो ताकि वो अपने मिशन में सक्सेसफुल ना हो पावे, वो भारत में समानता की नीति ना स्थापित कर पावे, वो राम राज्य की नीति ना स्थापित करवा पावे और इस देश में एकता ना हो पावे, इस देश में धर्म का जो लड़ाई है, पंथ की जो लड़ाई है, वो ना मिट पावे। अगर ये मिट जाएगी तो राजनीतिक रोटियां नहीं सिकेंगी।
राजनीतिक रोटियां नहीं सिकेंगी, लेकिन आप एक शब्द यूज करते हैं ठटरी के, बहुत ज्यादा।
बहुत प्यारा शब्द है। अब बुंदेलखंडी आदमी, अब तो लगभग भारत का प्रत्येक bageshwar dham से जुड़ा हुआ भक्त उस बात को जानता भी।